कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के घर 4 घंटे तक चल रही बैठक में राहुल गांधी भी मौजूद थे। पार्टी नेतृत्व का दावा है कि राजस्थान में गहलोत और पायलट के बीच सुलह हो गई है। राहुल गांधी ने ऐसा कौन सा दावा किया और क्या किया फॉर्मूला जिससे सुलझ गया सालों पुराना गहलोत-पायलट का विवाद, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। राजस्थान में इसी साल विधानसभा चुनाव होना है। इससे पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच का सालों पुराना झगड़ा सुलझा दिया है। ये दावा पार्टी आलाकमान ने किया है। कांग्रेस चीफ मल्लिकार्जुन खड़गे के घर 4 घंटों तक चली बैठक के बाद गहलोत और सचिन पायलट साथ नजर आए। राहुल गांधी भी इस बैठक में मौजूद रहे। केसी वेणुगोपाल ने कहा, दोनों साथ काम करेंगे, दोनों पर हाईकमान फैसला लेगा, साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे, राजस्थान में बीजेपी के खिलाफ जीतेंगे। हमने निर्णय किया है कि कांग्रेस यूनाइटेडली चुनाव में जाएगी। दोनों पर फैसला आला कमान लेगा, मुद्दों पर फैसला आला कमान लेगा और तय हुआ कि साथ मिलकर लड़ेंगे। सूत्रों के मुताबिक पार्टी आलाकमान ने गहलोत और पायलट से अलग अलग बैठक की। दोनों नेताओं ने खुलकर अपना पक्ष रखा। कांग्रेस नेतृत्व ने दोनों नेताओं गहलोत और पायलट से मतभेद भुलाकर इस साल के अंत में होने जा रहे विधानसभा चुनाव के लिए एकजुट होने की अपील की। सुलह के फॉर्मूले की तस्वीर साफ नहीं है, लेकिन पायलट को उनके मुद्दों पर कार्रवाई का भरोसा दिया गया है। Bureau report.